वंदे मातरम। स्वस्थ समृद्ध परिवार निर्माण प्रयास केंद्र दिल्ली से आप सबका भाई गोविंद शरण प्रसाद, भाई राजीव दीक्षित जी के व्याख्यानों से प्रेरित और प्रोत्साहित होकर स्वदेशी चिकित्सा के प्रति जागरूकता का कार्य जमीनी स्तर पर सोशल मीडिया के माध्यम से कर रहा हूँ। और इस कार्य को करने के लिए जो सहयोग आप सभी के आशीर्वाद, अनुभव, मार्गदर्शन जो मिल रहा है, उस सभी के लिए आप सभी को कोटि कोटि नमन करता हूँ। स्वाध्याय, गोविंद भाई की पाठशाला, स्वाध्याय। स्वाध्याय में ये पुस्तक है चमत्कारी तेल। लेखक हैं उमेश पांडे जी द्वारा लिखित पुस्तक। इस पुस्तक के आधार पर तेलों के बारे में हम जानने का प्रयास कर रहे हैं, उसके औषधीय गुण और उसके चमत्कारी प्रयोग के बारे में स्वाध्याय के ज़रिए, जिसमें से हमने जाना सरसों का तेल, नारियल का तेल, अरंडी का तेल, बादाम का तेल और अब हम जानते हैं तिल का तेल। शायद ही ऐसा कोई परिवार हो जिस, जिसे तिल के तेल के बारे में या तिल का तेल का नाम ना सुना हो। लेकिन इस तिल के तेल का क्या-क्या उपयोग है, इसके बारे में लेखक उमेश पांडे जी द्वारा लिखित पुस्तक चमत्कारी तेल के माध्यम से जानते हैं। आपका भी अपना कई अनुभव होगा, लेकिन जो लेखक हैं उनके माध्यम से तिल के तेल के बारे में जानने का प्रयास करते हैं और इस ज्ञान को ग्रहण करके जरूरत पड़ने पे अपने परिवार को स्वस्थ और समृद्ध बनाए रखने में उपयोग करेंगे। और जब उपयोग करने से जो लाभ मिलेगा, उस लाभ को, अनुभवों को शेयर करेंगे अपने जाने अनजाने परिचितों के बीच में, जिससे कि वो भी इन ज्ञानों को ग्रहण करके अपने आप को, अपने परिवार को स्वस्थ और समृद्ध बना सकें। यही प्रयास है स्वस्थ समृद्ध परिवार का। तिल का तेल। तिल के विभिन्न नाम हैं। हिंदी में तिल, तिल्ली, संस्कृत में तिल, बंगला में तिल, गुजराती में तल, मराठी में तिल, फारसी में कुंजंद, अरबी में सिमसिम, समसम, अंग्रेजी में सीसेम या जिंगेली, लैटिन में सीसेमम इंडिकम। यह वनस्पति जगत के पेडेलिएसी कुल की सदस्य है। तिल की खेती अति प्राचीन काल से भारतवर्ष में की जाती रही है। इसके पौधे एक फुट से तीन फुट तक ऊंचे तथा एक वर्षीय होते हैं। ये कोमल क्षुप होते हैं। संपूर्ण पौधा रोमावृत होता है। पौधे में एक प्रकार की हल्की सी दुर्गंध आती है। पौधे पर यहाँ वहाँ फैली हुई स्रावी ग्रंथियां भी पाई जाती है। पत्तियां सरल प्रकार की होती है। ये निचले ये निचले भाग में अभिमुख क्रम में जमी होती है तथा इसके किनारे दंतुरर होते हैं। ऊपरी भाग की पत्तियाँ सरल, भाला आकार, आयताकार अथवा रेखाकार होती है तथा एकांतर क्रम में जमी होती है। पुष्प एक से डेढ़ इंच तक लंबे, श्वेताभाम वर्ण लिए हुए, बैगनी, रोमेश तथा बैगनी अथवा पीले बिंदुओं से युक्त होते हैं। ये अधोमुख अथवा तिर्यक मुख होते हैं। फल कैप्सूल प्रकार का या फली के रूप में होता है। इसका स्फुटन कणों से होता है। प्रत्येक फल में अनेक छोटे बीज होते हैं। ये बीज काले, लाल अथवा श्वेत वर्ण के होते हैं। इन्हीं बीजों से संपीड़न द्वारा तेल निकाला जाता है। काले तिलों से प्राप्त तेल औषधीय हेतु श्रेष्ठ होता है। तिल के तेल में मुख्यतः ओलिक तथा नीलोलिक अम्ल होते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें एरिकिडिक अम्ल, स्टीयरिक अम्ल, पामिटिक अम्ल तथा कुछ ग्लिसराइड पाए जाते हैं। आयुर्वेदा अनुसार यह एक उत्तम वर्ण शोधन, केश शूल प्रशमन, रक्त स्तंभक, श्वास नालिका शोधक, वाजीकरण, आर्तव जनन, बल्य एवं मूत्र संग्रहणीय है। तिल के तेल का औषधीय महत्व। तिल के तेल का महत्व प्राचीन काल से ही रोग चिकित्सा के क्षेत्र में विशेष रहा है। प्राकृतिक जड़ी बूटियों पर आधारित चिकित्सा प्रणाली आयुर्वेद में तिल के तेल को अनेक रोगों में अत्यंत उपयोगी पाया गया है। इसके साथ साथ तिल का तेल शारीरिक ऊर्जा संवर्धन में भी अत्यंत उपयोगी सिद्ध हुआ है। अधिकांश व्यक्ति किसी न किसी रूप में तिल के तेल का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर औषधीय रूप में तिल के तेल का क्या महत्व है, इस बारे में बताया जा रहा है। बाजीकरण हेतु जिन द्रव्यों का उपयोग शारीरिक ऊर्जा बढ़ाने के लिए किया जाता है, वही वाजीकरण कहे गए हैं। तिल के तेल को भी वाजीकारक माना गया है। इस तेल, इस हेतु एक प्रयोग इस प्रकार किया जाता है। 200 ग्राम तिल के तेल में 30 ग्राम के लगभग भटकैया, अन्य नाम छोटी कटेरी, भूरी रेगनी के फलों को पीसकर उबाल लें। पर्याप्त उबालने के पश्चात तेल को छानकर शीशी में भरकर रख लें। इस तेल से लिंग का मर्दन करने से वाजीकरण होता है। यह प्रयोग के परिणाम स्वरूप लिंग का शक्तिकरण भी होता है तथा इसके आकार प्रकार प्रकार में भी वृद्धि होती है। वक्ष वक्ष सौंदर्य हेतु यह प्रयोग स्त्रियों के लिए अत्यंत लाभकारक है। इसके लिए बराबर मात्रा में तिल का तेल तथा अरंडी का तेल लेकर भली प्रकार मिला लें। स्तनों पर नित्य इस मिश्रण से, मिश्रण की मालिश करने से वे लटकते नहीं हैं, बल्कि पर्याप्त कड़े हो जाते हैं।
कीड़े लगे हुए दांतों पर, दांतों में कीड़े लग जाने की स्थिति में थोड़े से तिल के तेल को हथेली में लेकर उसमें पीसी हुई हल्दी तथा एक चुटकी भर नमक मिला दें। इस मिश्रण को उंगली की सहायता से दांतों पर लगाएँ। आवश्यक हो तो मंजन की भांति करें। ऐसा नित्य करने से दांतों के कीड़े समाप्त होते हैं तथा उनकी वृद्धि भी रुक जाती है। अर्श बवासीर रोग में, अर्श रोग हो जाने की स्थिति में रोगी को नित्य दो तीन तोला तिल्ली तिल को खूब चबा चबा कर खाना चाहिए। इसी प्रकार मल त्याग करने के उपरांत गुद्दा में उंगली की सहायता से चारों ओर तिल का तेल भली प्रकार से लगा देना चाहिए। ऐसा करने से मल त्याग के समय कष्ट नहीं होता है तथा अरसाकुर शुष्क पड़ जाते हैं, मतलब मस्से, बवासीर के मस्से जो हैं सूखने लगते हैं। वर्णों पर जिन के तिल के तेल में थोड़ा सा आटा, हल्दी तथा प्याज को गर्म करके वर्णों पर लगाने से या केवल तिल के तेल को लगाकर धूप दिखाने से वे ठीक हो जाते हैं। मोच आ जाने पर, मोच अथवा हाथ पैर में चोट के कारण सूजन आ जाने पर तिल के तेल में थोड़ा सा गुड़, आटा, लहसुन, हल्दी, प्याज इन पदार्थों को भली प्रकार गर्म करके बांधने से अत्यंत आराम मिलता है। अधिक एवं बार बार मूत्र आने पर यह बहुत बड़ी समस्या है। इसमें या तो अधिक मात्रा में मूत्र आता है अथवा थोड़ी थोड़ी मात्रा में बार बार आता है। इस समस्या को दूर करने के लिए नित्य कोरे तिल की एक दो तोला मात्रा को भली प्रकार चबा चबा कर सेवन करने से अथवा दो चार दिनों तक एक चम्मच भर तिल के तेल का सेवन करने से लाभ होता है। ध्यान रहे कि अधिक समय तक तिल के तेल तेल का सेवन आमाशय के लिए हितकर नहीं है। तिल के तेल का विशेष प्रयोग। तिल के तेल की सहायता से केशों के कल्याणार्थ एक अति उत्तम तेल बनाया जाता है। इसे बनाने हेतु 100 ग्राम भृंगराज, 50 ग्राम गुड़हल के फूल, 50 ग्राम चंदन का चूर्ण चूर्ण 150 ग्राम ताज़ा आंवला, 20 ग्राम हाथी दांत का चूर्ण, 50 ग्राम गुलाब की पंखुड़ियाँ, 20 ग्राम इंद्रायण के बीज, 50 ग्राम अमरबेल लेकर इन सबको पीस लें। अब इसमें 500 मिलीलीटर तिल का तेल मिलाकर इस मिश्रण को इतना पकाएँ कि संपूर्ण पानी जल जाए। फिर इस तेल को उतार कर इसमें तीन चार नींबू का रस मिला दें। इसके पश्चात इसमें थोड़ा सा कपूर और पिपरा पिपरामेंट मिलाएँ और शीशी में भरकर रख लें। इस तेल का बालों में नित्य प्रयोग करने से निम्नांकित लाभ होते हैं। बाल असमय पकते नहीं, वो भवरे के समान काले रहते हैं, सिर में शिथिलता बनी रहती है, रूसी नहीं होते, केश लंबे होते हैं, उनका रूखापन नहीं रहता तथा वे चमकदार रहते हैं।
अब जानते हैं तिल के तेल के चमत्कारी प्रयोग। जिस तरीके से इस पुस्तक का नाम है चमत्कारी तेल, तो हम औषधीय गुणों के बाद अब हम जानते हैं तिल के तेल के चमत्कारी प्रयोग। पहला प्रयोग, यह एक छोटा सा हवन प्रयोग है, किंतु इससे लाभ बहुत अधिक है। विभिन्न हवन में काले तिल का प्रयोग एक अनिवार्यता है। आप अपने घर पर स्वयं ही छोटे स्तर पर हवन करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। यह हवन प्रयोग अत्यंत सरल है। घर के एक कंडे का छोटा सा टुकड़ा जला लें। इस जलते हुए कंडे के टुकड़े पर तिल का तेल, घी, कपूर तथा कच्चे चावल की थोड़ी थोड़ी मात्रा की थोड़ी थोड़ी मात्रा की आहुति के रूप में डालें। इस अज्ञान के नित्य अथवा सप्ताह में एक बार करने से घर में सुख शांति बनी रहती है। किसी भी प्रकार का भूत दोष उत्पन्न नहीं होता। घर के सदस्य नजर पीड़ा आदि से रक्षित रहते हैं तथा घर में रहने वाले निरोग रहते हैं। बहुत प्रयास करने के उपरांत भी जिस कन्या का विवाह नहीं हो रहा हो, उसके शीघ्र विवाह के लिए यह प्रयोग अत्यंत उपयोगी है। दूसरा जो प्रयोग है वह है कन्या विवाह हेतु। ऐसी कन्या के शीघ्र विवाह के लिए उसके शयन कक्ष में तिल के तेल में थोड़ी सी जावित्री मिलाकर रख दें। नित्य रुई की एक फुलबत्ती बनाकर इस तेल में डुबोकर अलग दीपक पर रखकर जलाएँ। सुबह से लेकर शाम तक कभी भी पाँच सात मिनट के लिए इस दीपक को जलाने से उस कन्या का शीघ्र विवाह हो जाता है अथवा विवाह की बात चलने लगती है। शनि के कुप्रभाव से पीड़ित व्यक्ति को शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए आगे लिखा गया प्रयोग अवश्य करना चाहिए। ऐसे लोग सरसों का तेल तथा तिल का तेल बराबर मात्रा में लेकर मिला लें। इसमें सात आठ लौंग डाल दें। यदि यह मिश्रण 100 ग्राम हो तो उसमें पाँच लौंग तोड़कर डाल दें। इस मिश्रण में रुई से बने फूल बत्ती को डुबोकर निकाल लें तथा इसे किसी पित्तल या स्टील के दीपक पर रखकर जलाएँ। इतने तेल से जो कि उस फूलबत्ती ने सोखा है, यह दीपक पाँच सात मिनट तक जलेगा। इस दीपक को अपने शयन कक्ष में नित्य कुछ दिनों तक जलाएँ। ऐसा करने से शनि का कुप्रभाव समाप्त होता है, शुभत्व में वृद्धि होती है। अगला प्रयोग चमत्कारी तिल के तेल के प्रयोग में, चमत्कारी प्रयोग में अगला प्रयोग यह एक यंत्र प्रयोग है। इसका प्रयोग विभिन्न समस्याओं को दूर करने के लिए किया जा सकता है। वर्तमान में अनेक समस्याओं में कुछ ऐसी भी होती है जो अत्यधिक कष्ट देती है। इस प्रकार की किसी भी समस्या के लिए यह यंत्र प्रयोग करने से लाभ की प्राप्ति होती है। इसके लिए शुभ दिन एवं समय की जानकारी प्राप्त करें। उस दिन यंत्र लेखन के लिए एक कक्ष में एकांत स्थान को शुद्ध करके एक बाजोट अथवा पाटा रखें। सूती तथा ऊनी आसन पर इस पर, इस प्रकार बैठें कि आपका मुख दक्षिण की ओर हो। इस यंत्र का निर्माण सादा सफ़ेद कागज़ पर करें। यंत्र लेखन के लिए काली स्याही का प्रयोग करें। इसके लिए लकड़ी के कोयले को ज़मीन पर घीस कर लेखन योग्य स्याही बना लें। लेखन के लिए अनार की कलम का प्रयोग प्रयोग करें। लेखन से पहले मुँह में छोटी हरी इलायची डाल लें। अब यंत्र का लेखन करें। लेखन के पश्चात यंत्र के नीचे जहाँ समस्या लिखा है, वहाँ अपनी समस्या लिख दें, जैसे धन की समस्या, दाम्पत्य कलह की समस्या समस्या, व्यापार हानि की समस्या आदि। फिर इस यंत्र पर तिल का तेल चुपड़ कर जला दें। जलने के पश्चात राख किसी झाड़ में डाल दें। ऐसा करने से समस्या का निदान कुछ ही दिनों में अवश्य हो जाता है। यह प्रयोग अत्यंत उपयोगी एवं प्रभावी है, अवश्य करें। यंत्र जो है इस प्रकार है। तो जैसा कि आपने सुना, गोविंद भाई की पाठशाला में स्वाध्याय चमत्कारी तेल जो लेखक थे उमेश पांडे जी की पुस्तक के आधार पर तेलों के जो हमारे घरों में पड़े होते हैं तेल, उनके औषधीय गुण और उसके चमत्कारी गुण, जिन्हें विश्वास हो वो ज़रूर करें। और ख़ास करके औषधीय प्रयोग तो अपने आप में निराले हैं, कोई दुष्प्रभाव नहीं है। आप इसे अपने अपने परिवार के स्वास्थ्य और समृद्धि के लिए इन ज्ञानों का ग्रहण करके, उपयोग करके अनुभवों को जन जन तक शेयर ज़रूर करें। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत, जय राजीववाद। आप सबका भाई गोविंद शरण प्रसाद।